आपके अपने चैनल जोगी सर की पाठशाला को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube चैनल जोगी सर की पाठशाला में। आज इस वीडियो में हम 10वीं कक्षा के गणित विषय के चैप्टर नंबर 5 समांतर श्रेणियों की exercise 5.3 के प्रश्न नंबर 18 को हल करने जा रहे हैं, जो कि बहुत आसान है। आसान कैसे है देखिए, प्रश्न पढ़ते हैं हम पहले। केंद्र ए से प्रारंभ करते हुए, अब ए यह आकृति दी हुई है, यहां से आरंभ करते हुए बारी बारी से केंद्रों ए और बी को लेते हुए, एक बार ए को केंद्र ले लिया, एक बार बी को केंद्र ले लिया। जीरो पॉइंट त्रिज्याओं जीरो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर, एक पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर वाले उत्तरोत्तर अर्धवृत्तों को खींचकर एक सर्पिल स्पाइरल बनाया गया है। कैसे? ए से लेके 0.5 सेंटीमीटर का एक अर्धवृत्त हो गया, फिर बी के बी से लेके यहाँ पे एक, ये एक हो जाएगा, फिर ए से लेके ये कितने का 1.5 का, फिर 2 का, ऐसे 2.5 का एक हमने स्पाइरल बनाया है, जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। 13 क्रमागत लगातार अर्धवृत्तों से बने इस सर्कल की कुल लंबाई क्या है? बहुत आसान है, देखने में ही मुश्किल लग रहा है क्योंकि सब आसान है। आंसर देखिए क्या कहता है। मैं पहले जो ये अर्धवृत्त है जिसका नाम इन्होंने L1 दिया हुआ है, तो हम L1 की लंबाई ले लेते हैं, या हम ऐसे लिख लेते हैं, पहले अर्धवृत्त की लंबाई। अब देखिए अर्धवृत्त की जो सरकमफ्रेंस, जो परिधि होती है, परिधि का फार्मूला हमारा क्या होता है, टू पाई आर पूरे वृत्त की, और आधे वृत्त की कितनी हो जाएगी, पाई आर हो जाएगी। तो आपने सिंपल क्या लिख लेना है, पाई आर, पाई गुणा में आर की वैल्यू कितनी है, क्योंकि स्टार्टिंग में इन्होंने कितना दिया हुआ था, zero point five, zero point five centimetre, pi r centimetre बन गया। फिर दूसरे अर्ध वृत्त की लंबाई, फार्मूला तो यहां पे भी पाई आर है, पाई आर, लेकिन अब की बार त्रिज्या कितनी हो गई, पाई इंटू वन सेंटीमीटर या वन पॉइंट जीरो सेंटीमीटर हो गया। इसके बाद ऐसे ही तीसरे अर्धवृत्त की लंबाई, ये क्या हो जाएगा पाई, अगला क्या हो गया 1.5 सेंटीमीटर। सिर्फ यही इंक्रीज हो रहा है हमारे पास। तो इस प्रकार अगला चौथा हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्या बन गई है कि एपी बन गई, एपी 0.5 पाई, 1 पाई, फिर 1.5 पाई, फिर 2 पाई एंड सोन, जिसमें हमारा पहला पद फर्स्ट टर्म ए मेरा कितना हो गया 0.5 पाई। इसके बाद सारव अंतर, सारव अंतर मतलब डी, इसमें से घटाओगे पाई में से, एक पाई का मतलब पाई, पाई में से 0.5 पाई, मतलब एक पाई में से आधा पाई घटाओगे तो कितना हो जाएगा 0.5 ही रह जाएगा। डी हमारे पास आ गया। अब मुझे कितने को बताना है 13 क्रमागत, मतलब एन का मान मेरा कितना हो गया 13 हो गया। तो हमें तो एस एन निकालना है, मतलब N by two into two A plus N minus one into D का मान निकालना है। मुझे निकालना है एस तेरह, एन का मान हो गया तेरह बटे दो, टू ए, ए का मान मेरा कितना है जीरो पॉइंट पाँच pi plus N minus one, N कितना है मेरा तेरह है, तेरह में से गया बारह, अब डी कितना है मेरा जीरो पॉइंट पाँच पाई, तेरह बटे दो, दो गुणा में जीरो पॉइंट पाँच, जीरो पॉइंट पाँच कितना होता है आधा, आधे का डबल करोगे तो क्या हो जाएगा एक, एक मतलब पाई हो जाएगा ये। बारह, बारह गुणा में देखिए जीरो पॉइंट पाँच का मतलब होता है पाँच बटे दस, पाँच बटे दस का मतलब एक बटा दो, बारह गुणा में एक बटा दो कितना हो जाएगा छः, और साथ में क्या हो गया पाई। आगे देखिए तेरह बटे दो पाई प्लस छः पाई कितना हो गया सात पाई। अब इन्होंने कहा था पाई का मान आपने कितना लेना है बाईस बटे सात, तो यहाँ पे कर लेते हैं हम एस थर्टीन हमारा कितना हो जाएगा तेरह बटे दो गुणा में सात पाई है, सात गुणा में बाईस बटे सात, पाई का मान ले लिया, सात से सात कट गया, दो से काटोगे ग्यारह, इनकी गुणा करेंगे तो टोटल कितना हो गया एक सौ तिरतालीस। तो कुल लंबाई हमारे पास कितनी होगी, कुल लंबाई कितनी होगी एक सौ तिरतालीस सेंटीमीटर। सिर्फ देखने में ही मुश्किल था, अदरवाइज ये प्रश्न बहुत आसान था। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले प्रश्न के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।